हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। तो आज हम बात करने वाले हैं Indian contract Act के बारे में, जहां पे हम आज बात करेंगे सेक्शन 55 और सेक्शन 66 के बारे में। हालांकि हमने क्या किया है, सेक्शन 58 तक के सारे सेक्शन कवर कर लिए थे, बस दो सेक्शन हमने छोड़ दिया था कि जिसको हम अगले लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं। तो सो फ्रेंड्स, हम आज लेके आए हैं सबसे पहली चीज़ सेक्शन 55 कहता है कि संविदा का पालन करने का समय क्या होगा, टाइम ऑफ परफॉर्मेंस क्या होना चाहिए। और दूसरी चीज़ Frustration of contract, आपने सुना होगा कि अगर contract फ्रस्ट्रेट हो जाता है तो ये फ्रस्ट्रेशन होता क्या है, यानी Doctrine of Frustration एक क्या है, असंभवता का क्या प्रभाव होता है, इसको हम सेक्शन 56 में देखने वाले हैं विद केस लॉ। तो बने रहे इन तक हमारे साथ। चले स्टार्ट करते हैं आज का सेशन।
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
तब यहाँ पे बात करते हैं, सबसे पहले सेक्शन 55 देखेंगे। सेक्शन 55 में देखिए संविदा के पालन का समय लिखा हुआ कि टाइम फॉर परफॉर्मेंस। यदि ए और बी क्या करते हैं, एक contract करते हैं, तो आमतौर पे ये निश्चित कर लिया जाता है कि उस संविदा का पालन कैसे और किस टाइम पर करना है, यानी उसमें समय भी यहाँ पे निर्धारित कर दी जाती है, निर्धारित प्रारूप में होता है। अब मान लीजिए इन दो व्यक्तियों के बीच में contract होता है, संविदा होती है। अब संविदा तो हो गई, लेकिन मान लीजिए कि उनमें से कोई पक्षकार, जैसे एक पक्षकार है वो अपने संविदा का पालन करने में असमर्थ है, अपने जो भी उसने वचन दिया है उस वचन को पालन करने में असमर्थ रहता है, सक्षम नहीं हो पाता, या फिर वो मना कर देता है कि मैं अपने वचन का पालन नहीं करूँगा, तो उसका इस संविदा पर क्या प्रभाव पड़ेगा। अब ये चीज़ बताता है सेक्शन 55। अगर सेक्शन 55 उस चीज़ के लिए कहता है ना कि अगर जहाँ पर टाइम सबसे ज़्यादा ज़रूरी है किसी संविदा के लिए ना, अगर टाइम सबसे ज़्यादा ज़रूरी है तो उस टाइम से संबंधित अगर संविदा है ना, यहाँ पे सेक्शन 55 में आएगा। तो संविदा जो सेक्शन 55 है वो क्या कहती है कि उस संविदा में जिसमें समय मर्मभूत है, समय मर्मभूत है का मतलब कि उसमें समय ही सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अगर ए और बी के बीच में contract होता है और ए कहता है कि मुझे ठंडी आने से पहले पूरे जो कपड़े हैं, ठंडी वाले कपड़े हैं वो चाहिए, तो बी ने वचन दे दिया कि हाँ मैं दे दूँगा, ठीक है। अब यहाँ पे समय क्या है, एक टाइम जो है मर्मभूत है। क्या चीज टाइम यहाँ पे आ गया कि ठंडी के पहले। अब भाई ठंडी के बाद जो उसका जो ऑर्डर आएगा तो वो क्या करेगा भाई, उसको तो ए को तो लॉस हो जाएगा। तो ये चीज़ देखने के लिए क्या किया जाता है कि टाइम पर ही ये संविदा क्या होना चाहिए, पालन होना चाहिए। और नियत समय पर अगर पालन नहीं होता है तो उसका क्या प्रभाव पड़ेगा। अब इसमें सेक्शन 55 देखेंगे तो उसमें तीन चीज़ें आती हैं, तीन पैराग्राफ यहाँ पे बताए गए हैं। पहला पैराग्राफ कहता है कि अगर यहाँ पे पालन नहीं हुआ तो उसका शून्यकरण हो सकता है। दूसरा प्रतिकार यानी कि डैमेजेस क्लेम कर सकता है, जिसको जिस पार्टी को हानि हुई है, जिस पार्टी को लॉस हुआ है, वो क्या कर सकता है, डैमेजेस के लिए क्लेम क्लेम कर सकता है और प्रतिकार मांग सकता है। और तीसरा चीज़ कहता है कि प्रतिकार का हकदार नहीं होगा। अब ये तीनों चीज़ कब होगी, अब इसको हम आगे डिस्कस करते हैं। देखिए तो सबसे पहला पैराग्राफ यहाँ पे देखें तो सबसे पहला पैराग्राफ क्या आता है कि जबकि किसी संविदा का एक पक्षकार किसी बात को विनिर्दिष्ट समय पर या उसके पूर्व या किन्हीं बातों को विनिर्दिष्ट समय पर या उनसे पूर्व करने का वचन दे। यहाँ पे क्या लिखा है कि कोई एक निश्चित डेट समय था, ठीक है ना, और उस टाइम के या तो उस टाइम पर या फिर उस टाइम के पहले उसका वचन जो दिया गया था उसका पालन करने के लिए यहाँ पे कहता है। अगर मान लीजिए ऐसी किसी बात को उस विनिर्दिष्ट समय पर या उससे पूर्व करने में असमर्थ रहते हैं, कोई पक्षकार है जो अगर कहता है कि मैं इस टाइम पर या फिर इस टाइम के पहले यह कार्य कर दूंगा, अपना वचन पालन कर दूंगा, लेकिन अब क्या होता है उसने टाइम पर पालन नहीं किया, तब क्या होगा कि वचन ग्रहीता के विकल्प पर शून्य करनी हो जाएगी। पहला कंडीशन हमने देखा ना कि क्या हो जाएगा, शून्य करनी हो जाता है यदि पक्षकारों का अवश्य आशय यह रहा हो कि संविदा मर्म, जो समय है संविदा का मर्म होना चाहिए। अगर यहाँ पे देखा जाएगा कि जो पक्षकार है जिन्होंने एग्रीमेंट किया है, contract किया है, और इन contract में इनका आशय, पक्षकारों का आशय क्या था, जो टाइम था सबसे ज़्यादा ज़रूरी था। अगर इनका जो मेन आशय था, इंटेंशन था, उस संविदा का जो मर्म था वो क्या था, वो एक समय था, यानी कि टाइम पर ही इसका परफॉर्मेंस होना चाहिए था। अब जब जैसे बी अपने वचन का पालन नहीं करता है, टाइम पर इसको परफॉर्म नहीं करता है, तो ए जो जिसने वचन ग्रहीता है यानी जिसने वचन को स्वीकार किए था, एक्सेप्ट किया था, अब इसके विकल्प पर यानी कि ए के विकल्प पर क्या होगा, अब यहाँ पर जो contract है वो शून्य करनी हो जाएगा। अब ये ए जो है वो चाहे तो बी से जो परफॉर्मेंस करवाना चाहता था वो या तो परफॉर्मेंस करवा ले, या फिर अगर चाहता है ए कि मुझे परफॉर्मेंस नहीं चाहिए तो ये उस संविदा को शून्य घोषित करवा सकता है, यानी कि वॉइड डिक्लेयर करवा सकता है। यहाँ पर इसके पास ये अधिकार मिल जाता है। किसके पास, वचन ग्रहीता के पास। यहाँ पे वचन कर्ता जो है यानी कि जिसने वचन दिया है उसके पास ये राइट नहीं है, लेकिन वचन ग्रहीता जो है उसके पास राइट होना चाहिए, राइट है। और यहाँ पर सबसे मेन चीज़ क्या है कि समय जो है ना उस संविदा का मर्म होना चाहिए, सबसे इम्पोर्टेंट होगा। यहाँ पे आप अंडरलाइन इसको कर लीजिएगा, यानी कि किसी समय पर आपने वचन दिया कि हम इस जो कार्य है उस समय पर या फिर उस समय के पूर्व कर देंगे, लेकिन आप उसको क्या करते हैं, असफल रहते हैं उस चीज़ को परफॉर्म करने में, उसका पालन करने में। तो यहाँ पर जिसने वचन, जो वचन ग्रहीता है, जिसने एक्सेप्ट किया था आपकी प्रॉमिस को, चलो ठीक है आप पूरा करोगे टाइम पर तो ठीक है। अब यहाँ पे क्या हुआ कि उसने, अब उसने पालन नहीं किया तो क्या हो जाएगा, ये इस वचन ग्रहीता के विकल्प पर शून्य करनी हो जाएगा या वॉइडेबल हो जाएगा, या तो उसको शून्य घोषित करवा देगा, वॉइड डिक्लेयर करवा देगा, या फिर उसका पालन करने के लिए भी कह सकता है। ये होगी। अब दूसरा चीज, अब दूसरी चीज यहाँ पे क्या कहता है, ऐसी असफलता का प्रभाव जब समय मर्मभूत नहीं है।
अब मान लीजिए contract तो हो गया, अब contract हुआ है लेकिन वहाँ पर टाइम जो है ना इस मर्मभूत नहीं है, टाइम आवश्यक नहीं है। तो यहाँ पे यदि पक्षकारों का आशय ना रहा हो कि संविदा जो, समय जो है संविदा का मर्म होना चाहिए, तो संविदा ऐसी बात को निर्दिष्ट समय पर या उससे पूर्व करने में असफल रहने से शून्य करनी नहीं होगी। अगर टाइम ही कोई स्पेसिफाइड नहीं है और टाइम ऐसा कोई ज़रूरी भी नहीं है उस संविदा में, उस contract में, तो क्या होगा, ये शून्यकरणी आप नहीं करवा सकते, इसको वॉइड वॉइड नहीं करवा सकते हो, ठीक है। किसी के विकल्प जैसे ऊपर हो रहा था ना, वचन ग्रहीता के विकल्प पर शून्यकरणी हो रहा था, तो यहाँ पे ऐसी चीज़ कुछ नहीं होगी। अब यहाँ पे क्या होगा, प्रतिकर पाने का हकदार होगा, आप उससे प्रतिकर मांग सकते हो, लेकिन इसको शून्यकरणी आपके विकल्प पर नहीं होगा। अब यहाँ पे क्या हुआ, शून्यकरणी तो नहीं होगा, किंतु जो वचन ग्रहीता है ऐसी असफलता से उसे हुई किसी हानि के लिए वचनदाता से प्रतिकर पाने का हकदार है, ठीक है, यहाँ पे हकदार हो गया। अब जैसे ए जो है किसी क्लब का मैनेजर है, ठीक है, अब इसने बी से क्या किया कि एग्रीमेंट किया कि आपको मेरे यहाँ आके गाना गाना है रात में। अब इसने क्या हुआ कि कोई ये टाइम तो डिसाइड किया नहीं था, डेट भी डिसाइड नहीं थी किस तारीख को आना है, इसने बोल दिया अगले पाँच दिन में किसी दिन आके आपको गाना गाना है। अब ये नहीं आया, तो यहाँ पे अगर दो दिन नहीं आया, तीन दिन नहीं आया, तो ऐसा नहीं है कि ये क्या कर सकते हैं उस संविदा को शून्य करवा दे, वॉइड डिक्लेयर करवा दे। अब यहाँ पे क्या होता है, टाइम तो यहाँ पे फिक्स था नहीं, तो वो क्या होगा कि जो एक जो हानि हुई होगी ना उसके लिए क्या कर सकता है, प्रतिकार मांग सकता है कि मुझे क्या चाहिए, एक प्रतिकार चाहिए, कोई कंपनसेशन दे दो क्योंकि मुझे यहाँ पे हानि हुई है, यहाँ पे लॉस होता है, तो यहाँ पे प्रतिकार पाने का हकदार ये हो जाएगा। नेक्स्ट आता है कि करारित समय से भिन्न किसी समय पर, यानी कि जो एग्रीमेंट हुआ ना उस टाइम से भिन्न किसी समय पर किए गए पालन के प्रतिग्रहण का प्रभाव। यदि ऐसी संविदा की दशा में जो करारित समय पर या वचन के पालन वचनदाता की असफलता का शून्य करनी हो, वचन ग्रहीता ऐसे वचन का करारित समय से भिन्न किसी समय पर किया गया पालन प्रतिग्रहित कर ले तो वचन ग्रहीता का इस समय पर वचन का अपालन से हुई किसी हानि के लिए प्रतिकार का दावा नहीं कर सकेगा, जब तक कि उसने ऐसी प्रतिकार के समय आशय की सूचना वचनदाता को ना देती हो। अब जैसे मैंने फर्स्ट पैराग्राफ पढ़ा था जहाँ पे क्या था, उसके वचन ग्रहीता के विकल्प पर शून्यकरणी हो रहा था। अब शून्यकरणी तो हो रहा था, अब लेकिन क्या हुआ कि जैसे ही वचन ग्रहीता जो था, जैसे ए था, ठीक है, ए को पालन, बी को पालन करना था, बी ने पालन नहीं किया, ए को कुछ लॉस हुआ या फिर कुछ भी हुआ। अब ए ने क्या किया, चलो ठीक है लॉस तो हो गया, अब एक काम करो आप मुझे किसी अन्य तारीख पर किसी निश्चित समय पर फिर से बता, फिर से एक टाइम देता है, उस टाइम पर मुझे क्या कर दो, गुड्स की डिलीवरी कर दो। अब यहाँ पे जैसे ही ये करता है, इसको सूचना दे देता है बी को ना, तो फिर ए के पास कोई अधिकार नहीं बचता कि ये उससे प्रतिकार मांग सके।
फिर यहाँ पे प्रतिकर्म पाने का कोई हकदार नहीं होगा। अब यहाँ पे एक चीज़ और आती है कि समय को मर्मभूत बनाने वाली कौन-कौन सी बातें हैं। तो सबसे पहली चीज़ देखोगे कि जब पक्षकारों ने ही स्पष्ट कर दिया हो कि समय संविदा का मर्म है, यानी कि समय को मरबूत बनाने वाली, इंपॉर्टेंट चीज़ बनाने वाली, इंपॉर्टेंट फैक्ट बनाने वाली बातें कौन सी हैं। पहला चीज़ तो कहता है कि जब पक्षकार स्वयं जब एग्रीमेंट करते हैं, जब contract किया जाता है दोनों के बीच, अगर दोनों में से पक्षकार जो है ये डिसाइड कर लेते हैं कि समय जो है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा इस हमारे संविदा में और समय पे ही इसका पालन करना है, तो फिर वो समय जो है ना वो संविदा का मर्म हो जाता है। दूसरी चीज़ कहता है कि जब समय पर पालन ना करने से दूसरे पक्षकार को हानि होती है। अब जैसे ए है, ए ने बी से कोई एग्रीमेंट किया, अब यहाँ से बी अगर कोई उसका पालन टाइम पर ना करे तो ए को क्या हो जाएगा, लॉस हो जाएगा। जैसे ठंडी वाला हमने एग्जाम्पल दिया था कि अगर ये ठंडी में क्या करे, ठंडी के पहले कपड़ा मांगा थे, ठीक है ना, कि मुझे कपड़े चाहिए ताकि उसका बिजनेस कर सको। अब बी जो है उस ठंडी के कपड़े जो है उसको नहीं दे पाया, किसको, ए को। तो यहाँ पे क्या हुआ कि ए जो है उसको तो क्या हुआ, लॉस हुआ ना भाई, लॉस हुआ तो यहाँ पे क्या हुआ, एक टाइम जो है यहाँ पे तो उसका इंपॉर्टेंट चीज़ हो गई, फैक्ट हो गई कि समय जो है इसका मर्मभूत हो गया, तो ये चीज़ हो गई। तीसरी चीज़ कहता है कि जब संविदा की आवश्यकता तथा उसकी प्रकृति से स्पष्ट होता है कि समय का सारभूत होना आवश्यक है। तीसरी चीज़ क्या कहता है कि अगर जो contract किया गया है उस contract की प्रकृति को देखने पे ही पता चलता है कि ये बिल्कुल टाइम पे ही परफॉर्मेंस होना चाहिए था, अगर नहीं हुआ तो क्या होगा, लॉस हो जाएगा। तो ये चीज़, तीनों चीज़ आपको नोट डाउन करनी चाहिए। यह संविदा को मरबूत बनाने वाली तीन बातें हैं। अब आते हैं, हम बात करते हैं Doctrine of Frustration की, ठीक है। अब Doctrine of Frustration की बात करें यहाँ पर, Doctrine of Frustration का मतलब क्या होता है कि आपने कोई एग्रीमेंट किया या आपने कोई contract किया और वो क्या हो गया बाद में, या, या तो स्टार्टिंग से ही वो असंभव रहा होगा कि आप उसको पालन उसका कर ही नहीं सकते हैं, उसका परफॉर्म ही नहीं करवाया जा सकता है। और दूसरी चीज़ कि आपने जब contract किया तब तो ठीक है परफॉर्म करवाया जा सकता था, लेकिन बाद में क्या हुआ कि ऐसे कुछ सिचुएशंस आ गई, कोई ऐसी परिस्थितियाँ आ गई जब यहाँ पे जब आपका जो contract है उसका पालन कभी नहीं किया जा सकता है, यानी इम्पॉसिबल हो गया है, यानी कि जो आपका contract था वो क्या हो गया, वो फ्रस्ट्रेट हो गया है। तो वही चीज़ यहाँ पे आती है Doctrine of Frustration। ये एक लीगल मैगजीन पे बेस्ड है, लेस नॉन कॉजिट एड इम्पॉसिबिलिया। अभी इसका मतलब क्या होता है कि law will not compel a man to do what he can not possibly perform, यानी कि अगर ऐसी कोई चीज़ है जिसको कोई पॉसिबल ही नहीं है उस चीज़ को करने के लिए, ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, आपको लॉ भी, विधि भी यहाँ पे ये नहीं कहेगी कि आप उसका परफॉर्म करो।
ठीक है, जब यहाँ पे परफॉर्म नहीं कराया जा सकता है, परफॉर्म किया ही नहीं जा सकता, तो आपको विधि क्या करेगी, कैसे कंपेल कर सकती है आपको। ठीक है, तो ये चीज़ आ जाती है। अब यहाँ पे एक केस देखिए, अब आया कैसे, तो सबसे पहला केस आया था पैराडाइन वर्सेस जैन का। अब इसमें क्या होता है कि जैसे ए है और बी, अब बी की कुछ ज़मीन थी, ठीक है, कुछ ए ने क्या कर दिया, उसकी ज़मीन ए ने ले लिया कुछ बिजनेस करने के लिए। बोला, ए ने बोला कि मैं कुछ बिजनेस करूँगा, एक ज़मीन है जो तुम्हारी बी है, ये ज़मीन मैं लेके इसमें बिजनेस करूँगा, जो भी इसमें अर्निंग होगी उसमें से प्रॉफिट मिलेगा, उससे क्या करूँगा, रेंट भरूँगा, तुमको रेंट दे दूँगा। अब क्या हुआ, बाद में जो ज़मीन थी ना इसको इन्वेस्ट कर लिया गया किसी अन्य के द्वारा, और यहाँ पे क्या कर लिया गया, ए ने उस पर कोई बिजनेस नहीं कर पाया। जब बिजनेस नहीं कर पाया तो बी ने यहाँ पे किराया दे नहीं पाया बी को, तो बी ने क्या, क्या कर दिया, यहाँ पे कोर्ट में दावा कर दिया किराया के लिए कि मुझे किराया तो चाहिए। जब किराया चाहिए तो यहाँ पे उसने तो बिजनेस किया नहीं था, तो ए का कहना था कि भाई मैंने बिजनेस नहीं किया, मैंने ये सोचा था कि बिजनेस करूँगा, उसके बाद जो भी यहाँ से अर्निंग होगी उससे किराया दूँगा। तो कोर्ट ने क्या बोला, कोर्ट ने मना कर दिया। ठीक है, ए ने क्या बोला था कि या तो इसको असंभव कर दिया जाए या फिर इसको वॉइड डिक्लेयर कर दिया जाए। तो यहाँ पे कोर्ट ने बी की बात मानी और कोर्ट ने क्या बोला कि संविधान एक्ट के अनुसार अगर जब आपने contract Act है उसमें क्या कहता है कि हर पक्षकार को अपने अपने वचन का पालन करना होगा। तो यहाँ पे असंभव कार्य करने का जो यहाँ पे डॉक्ट्रिन है ना फ्रस्ट्रेशन वाला, ये चीज़ आया तो था लेकिन यहाँ पे एक्सेप्ट नहीं किया गया। उसके बाद दूसरा केस आता है टेलर वर्सेस कार्डवेल का। टेलर वर्सेस कार्डवेल को क्या किया गया, इस Doctrine of Frustration को अपनाया गया था। ये इंग्लिश लॉ के पूरे केस हैं, वहीं से कॉन्सेप्ट आया है और वहीं से ये जो केस हैं सारे यही चल, चल रहे हैं अभी भी। तो टेलर वर्सेस कार्डवेल का केस था। इसमें क्या हुआ था कि एक म्यूजिक हॉल था, ठीक है, अब एग्जाम्पल से ही समझ लेते हैं। जैसे बी है, बी का एक म्यूजिक हॉल था जो किराए पर देता था। अब ए जो है उसको कुछ कंसर्ट कराने थे वहाँ पे, तो वो इसने क्या किया, किराए पर ले लिया इसका बी का म्यूजिक हॉल। अब जो म्यूजिक हॉल था उसने ले तो लिया, लेकिन जिस दिन पर परफॉर्मेंस करना था ना, जिस तारीख को, उस तारीख को इसका म्यूजिक हॉल पूरा जल गया। जब म्यूजिक हॉल जल गया तो ए ने क्या बोला कि भाई मुझे तो हॉल चाहिए किसी भी हालत में, कि हमने संविदा की है और तुम अपने संविदा का पालन करोगे। तो यहाँ पे जब कोर्ट में केस गया तो कोर्ट ने क्या बोला कि भाई जब सब्जेक्ट मैटर ही नहीं रहा, जब सब्जेक्ट मैटर बचा ही नहीं, विषय वस्तु नहीं बची, तो आपका contract कैसे पालन होगा, ये तो असंभव हो गया ना। जब असंभव हो गया तो यहीं पे आ जाता है आपका Doctrine of Frustration, यानी कि जब contract हुआ तब तो ठीक था, लेकिन बाद में क्या हो गया, वो contract फ्रस्ट्रेट हो गया, उसका पालन नहीं करवाया जा सकता। तो यहाँ पे आ गया टेलर वर्सेस कार्डवेल का, जहाँ पे फ्रस्ट्रेशन को यहाँ पे एक्सेप्ट कर किया गया था।
अब आते हैं सेक्शन 56 में। तो सेक्शन 56 दो पैराग्राफ की बात करता है, यहाँ पे दो चीज़ें बताता है, आरंभिक असंभवता और पश्चातवर्ती असंभवता, यानी कि स्टार्टिंग इनिशियल और पश्चातवर्ती मतलब कॉन्सिक्वेंट, ठीक है ना, सब्सिक्वेंट, यहाँ पे सब्सिक्वेंट पॉसिबिलिटी। अब यहाँ पे क्या हुआ, आरंभिक असंभवता में क्या होता है कि ए ने जैसे बी से एग्रीमेंट किया, बी से क्या एग्रीमेंट करता है कि मैं तुम्हारा एक घर है, ठीक है, एक घर है तुम्हारा जो खाली पड़ा रहता है, किसी काम का नहीं है, मैं उस घर को वहाँ उसको लूँगा और उसमें क्या करूँगा, एक प्रोस्टिट्यूशन को वहाँ पे बिजनेस करूँगा, ठीक है, प्रोस्टिट्यूशन यानी वेश्या वगैरह का। तो यहाँ पे ये चीज़ तो क्या हुआ, इलीगल है भाई, आप तो ऐसा कर नहीं सकते हैं, तो ये तो स्टार्टिंग से ही इलीगल है ना, क्योंकि वो चीज़ विधि मना करती है। तो जब विधि मना करती है तो आपका तो एग्रीमेंट स्टार्टिंग से ही इनिशियल स्टेज पे ही क्या हो गया, असंभव हो गया, यानी फ्रस्ट्रेट हो गया वहीं पे। तो यही चीज़ यहाँ पे कहती है, वह करार जो ऐसा कार्य करने के लिए हो जो स्वतः असंभव हो, ठीक है, या तो विधि मना कर रही है या फिर किसी अन्य कारण से क्या है, असंभव हो गया है आपका। एक और एग्जाम्पल लेते हैं, ए जो है वो बी से कहता है कि तुम मुझे पचास हज़ार रुपये दो, मैं तुम्हें एक जगह का बताता हूँ एक अपनी शक्ति से कि तुम वहाँ पे जाओगे तुमको खजाना मिलेगा, अपने जादू से पता लगाता हूँ। भाई इन दोनों के बीच में जो एग्रीमेंट हुआ तो वो असंभव है ना, इनिशियल स्टेज पे ही असंभव है, क्योंकि ये जादू वादू तो ये कानून हमारा मानता नहीं है, इसलिए यहाँ पे क्या हो गया, आरंभिक असंभवता हो जाएगी, तो यहाँ पे फ्रस्ट्रेट हो जाएगा इसका contract. दूसरी चीज़ आती है पश्चातवर्ती असंभवता। तो पश्चातवर्ती असंभवता का मतलब क्या होता है कि आपने contract किया था लेकिन बाद में क्या हो गया, वो फ्रस्ट्रेट हो गया, बाद में आप उसका पालन नहीं कर सकते हो। तो ये चीज़ देखिए, उस कार्य को करने की क्षमता जो तत्पश्चात असंभव या विधि विरुद्ध हो जाए, यानी कि आपने जब contract किया तब तो ठीक था, लेकिन बाद में क्या हो गया, असंभव हो गया, विधि विरुद्ध हो गया। जैसे मान लीजिए इंडिया है और पाकिस्तान है, ठीक है, इंडिया का एक व्यापारी था और पाकिस्तान का एक व्यापारी था। इंडिया ने बोला कि मैं तुम्हें जो गोल्ड है यानी सोना, गोल्ड सप्लाई करूंगा, एक डेट डिसाइड कर दे कि इतने तारीख से मैं आपको गोल्ड यहाँ पे एक्सपोर्ट करूँगा, ठीक है, पाकिस्तान को। बाद में क्या हुआ, इन दोनों के बीच में युद्ध छिड़ गया, ये इंडिया पाकिस्तान के बीच में, और भारत सरकार ने क्या कर दिया, एक नया कानून बना दिया कि अब यहाँ पे गोल्ड सप्लाई नहीं होगा पाकिस्तान में इंडिया से, यानी एक्सपोर्ट नहीं कर पाओगे। तो जब भाई यहाँ पे विधि विरुद्ध हो गया, आप यहाँ पे विधि बना दी कानून ने, यहाँ पे गवर्नमेंट ने, जब कानून बन गया है तो ये क्या हो गया, ये तो असंभव हो गया। भाई आप करोगे तो वो तो इलीगल है, विधि विरुद्ध है। तो ये चीज़ हो जाती है कि आपने जब contract किया था तब तक तो ठीक था, लेकिन बाद में यहाँ पे कानून बना के उसको रोक दिया गया, विधि विरुद्ध बना दिया गया, तो ये क्या हो गया, ये शून्य हो गया है। ठीक है, या तो कार्य असंभव हो जाए या फिर कार्य क्या हो जाए, विधि विरुद्ध हो जाए। जैसे ए है बी, ए ने क्या बोला कि बी से कि अगर तुम इसकी एक बेटी थी सी, सी से अगर विवाह करोगे तो इसको 5 लाख रुपए देगा। ठीक है, बी, अब बी तो तैयार हो गए, इन दोनों के बीच contract हो गया, लेकिन जब शादी करने की टाइम I तो सी की क्या हो गई, डेथ हो गई, या फिर सी पागल हो गई भाई, या डेथ हो गई, असक्षम हो गई। तो यहाँ पे क्या हुआ कि अब जो इन दोनों के बीच contract था ना, वो क्या हो गया, असंभव हो गया, फ्रस्ट्रेट हो गया। तो ये चीज़ हो गई। अब यहाँ पे देखिए, ऐसे कार्य के अपालन से हुई हानि के लिए प्रतिकार जिसका असंभव या विधि विरुद्ध होना ज्ञात हो। अब मान लीजिए कोई ऐसे कार्य के अपालन से, यानी कि कोई ऐसा contract हुआ था जिसके अपालन से, यानी जिसका पालन अगर नहीं किया गया तो उससे क्या हुई, हानि हो गई। जो ऐसा कौन सा contract था जो या तो असंभव था या विधि विरुद्ध था, तो उसके बारे में देखिए, जहां कि एक व्यक्ति ने कोई ऐसी बात ना, ऐसी बात करने का वचन दिया हो जिसका असंभव या विधि विरुद्ध होना वह जानता था या युक्तियुक्त तत्परता से जान सकता था और वचन ग्रहीता नहीं जानता था, वहाँ जो कोई हानि ऐसे वचन ग्रहीता को वचन से पालन से ऐसा वचनदाता उसे प्रतिकार के रूप में देगा। ठीक है, अब यहाँ पे सिंपल सी बात ये कहता है कि अगर ए ये जानते हुए कि बी से जो contract कर रहा है वो असंभव है, बी इतना, बी को इतना नहीं पता था और बी से कोई ऐसी इससे क्या कर लिया, कुछ पैसे वगैरह ले लिए ए ने, और उसके बाद क्या हुआ, जब भाई असंभव हो गया एग्रीमेंट, इसने बोल दिया कि भाई ये तो असंभव था इसलिए हम यहाँ पे एग्रीमेंट का <coughs> contract का पालन नहीं कर पाए। तो भाई बी तो क्या करेगा, भाई बी को तो लॉस हो गया ना, क्योंकि ए तो यानी क्या किया है, ए ने जानबूझकर ऐसा किया था ताकि बी को क्या हुआ, नुकसान हो जाए। और बी को अगर नुकसान हुआ है भैया तो ए को प्रतिकार तो देना पड़ेगा। कोर्ट बोलेगा भैया यहाँ पे प्रतिकार तो दो, क्योंकि ए ने क्या किया है, जानबूझकर इसको क्या इसको अबेट किया है या फिर किसी भी तरह से इंस्टिगेट किया हो कि बी यहाँ पे मान गया contract करने के लिए, बी ने कुछ पैसे रुपए दे दिए होंगे, बी ने अपने वचन का पालन कर दिया। जब ए को पालन करने के बाद आई तो यहाँ पे क्या हो गया, ए ने बोल दिया कि भाई ये contract तो असंभव हो गया, अब हम नहीं कर पाएंगे, तो यहाँ पे प्रतिकार देना होगा वचन ग्रहीता को। अब यहाँ पे क्वेश्चन आता है कि कब किसी संविदा को असंभव घोषित किया जा सकता है, यानी फ्रस्ट्रेट, फ्रस्ट्रेट घोषित किया जा सकता है। पहली चीज़ तो अगर contract की विषय वस्तु ही समाप्त हो जाए, जैसे म्यूजिक हॉल वाला हमने क्या किया था केस देखा, तो म्यूजिक हॉल वाले केस में क्या हुआ, उसका तो म्यूजिक हॉल जल गया। तो भाई जब सब्जेक्ट मैटर ही ख़त्म हो गया तो वहाँ पे क्या होगा, वो तो फ्रस्ट्रेट हो जाएगा। दूसरी चीज़, विधि द्वारा असंभव घोषित कर दी जाए। इंडिया पाकिस्तान वाला हमने अभी एग्जांपल दिया, और इंडियन गवर्नमेंट ने क्या बना दिया, एक रूल बना दिया कि अपन जो गोल्ड है ये पाकिस्तान में सप्लाई नहीं होगा, तो यहाँ पे क्या हो गया, वो तो असंभव हो जाएगा।
तीसरी चीज़ कहता है मृत्यु या असक्षमता। इसका भी एग्जाम्पल हमने दिया कि ए और बी के बीच में एग्रीमेंट होता है कि ए कहता है कि सी किससे अगर बी शादी करता है तो उसको पाँच लाख रुपए देगा और सी मर जाती है। अब जब सी मर गई तो वहाँ पे असंभव हो गया ना, भाई ये शादी किससे करेगा भाई, वो सी तो मर गई ना, ये चीज़ आता है। अब एक चीज़ और आती है कि इंडियन कॉन्ट्रैक्ट, ठीक है, हमारे इंडियन लॉ में सबसे यहाँ पर जो पहला केस आता है इसका फ्रस्ट्रेशन वाले का, जो सबसे लैंडमार्क जजमेंट की बात करें तो ये आता है सत्यव्रत घोष वर्सेस मगनी राम बांगुर कंपनी 1954 का है। हालांकि इस केस में क्या हुआ था कि इसको फ्रस्ट्रेशन घोषित करने से मना कर दिया गया था न्यायालय के द्वारा। एक्चुअल में हुआ क्या था कि जो मगनी राम कं-, बांगुर कंपनी थी, इसने क्या किया, एक ज़मीन लिया हुआ था और इसमें बहुत सारे प्लॉटिंग करके यहाँ पे फ्लैट्स बनाने वाला था। अब इसने क्या किया, कई लोगों को यहाँ पे बोला कि जिसको भी फ्लैट्स चाहिए तो वो आके यहाँ पे कुछ पैसे जमा कर दे और बाकी जब यहाँ पे डेवलपमेंट हो जाएगा, पूरा प्लॉट बन जाएंगे, फ्लैट्स बन जाएंगे, उसके बाद आधे पैसे आपको देने पड़ेंगे। अब यहाँ पे कुछ लोगों ने ये इसको दे दिया। बाद में क्या हुआ कि सेकंड वर्ल्ड वॉर हुआ और वहाँ पे क्या हुआ, युद्ध हो गई और यहाँ पे उस ज़मीन को जहाँ पे फ्लैट बनने थे ना, उसमें सरकार के द्वारा कुछ किसी पर्पज़ से उसको कब्जा कर लिया गया कि यहाँ पे हो सकता है कुछ काम में आ जाए ऐसी ज़मीन। अब कितने साल तक चलेगा ये तो पता नहीं था युद्ध। तो यहाँ पे जो कंपनी थी ना, उसने यहाँ पे केस लगाया। केस क्या लगाया कि जो हमारा एग्रीमेंट हुआ है फ्लैट्स वगैरह बनाने का, देने का, इसको क्या कर दिया, असंभव घोषित कर दिया जाए, क्योंकि हमें नहीं पता कब तक ये चलेगा और हमारी और जो ज़मीन है इस पे तो सरकार का कब्जा है अभी। तो यहाँ पे जो न्यायालय है ना, न्यायालय ने असंभवता की परिभाषा यहाँ पे बताई थी। और, और संभवता की परिभाषा क्या बताई थी कि यहाँ पे भाई आपने फ्लैट बनाने का तो वादा किया है ना, आपने टाइम लिमिट दिया नहीं है कि कितने टाइम लिमिट में आप बनाओगे, कितने टाइम लिमिट में आप उनको यहाँ पे फ्लैट्स दोगे। तो यहाँ पे ऐसा ज़रूरी थोड़ी है। तो ये आप क्या करते हो, अगर टाइम लिमिट निश्चित नहीं है तो आप तो बाद में भी बना सकते हो, जब कब्जा आपको मिल जाएगा उसमें बना के दे सकते हो। तो इसको फ्रस्ट्रेट घोषित करने से ना मना कर दिया कि असंभव तो नहीं है, असंभवता की परिभाषा इसी में दे दी थी। तो ये चीज़ आती है doctrine of frustration. I hope आपको पूरा समझ में आया होगा। समझ में आया तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करिएगा और मिलते हैं अगले लेक्चर में अप्रोप्रिएशन ऑफ पेमेंट के बारे में, ठीक है, सेक्शन 59 से लेकर सेक्शन 61 तक, जहाँ पे तीन सिद्धांत बताए गए हैं।